Hello everyone, welcome to my channel. मैं खुद भी एक लॉ ग्रेजुएट हूँ और पिछले तीन साल से लॉ पढ़ा रही हूँ। ये इस चैनल पे मेरी पहली वीडियो है जिसमें हम strike और lockout के कॉन्सेप्ट को डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये दोनों कॉन्सेप्ट आपके लेबर लॉ का पार्ट बनते हैं और industrial dispute act 1947 के अंदर दिए हुए हैं। अगर आप वीडियो से कुछ भी नया सीखते हैं तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए for more such videos. And you can also follow me on my Instagram. Instagram पे we play regular quizzes and I post content on a daily basis from where you can learn a lot. देखिए, industrial dispute act 1947 आने से पहले हमारे पास दो एक्ट्स थी, जिसमें से पहली थी employer and workman dispute act. ये एक्ट इतनी पुरानी है, this is of the year 1869, और इस ईयर तक आप ये कह सकते हैं कि जो वर्कर्स होते थे या जो एम्प्लॉयज़ होते थे इंडस्ट्री में, उनके पास उनकी कोई चॉइस या उनकी कोई वॉइस नहीं होती थी। एक एम्प्लॉयर या दो एम्प्लॉयर जितने भी होते थे और उसके नीचे जितने भी उसके एम्प्लॉयज़ होते थे, उनके पास उनकी कोई अपनी चॉइस नहीं होती थी। वो एक ऐसी पोजीशन एंजॉय नहीं करते थे कि अपने टर्म्स रख सकें। तो जो भी उनको एम्प्लॉयर बोलता था वो सब चुपचाप उनको मान लेते थे। उसके बाद जब एक नीड फील हुई कि नहीं जी, जो इंडस्ट्री है उसके जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके पास भी राइट होने चाहिए, तो फिर ट्रेड dispute act I in the year 1929। और इस एक्ट आने के बाद में एम्प्लॉयज़ की जो पोजीशन है वो काफ़ी हद तक इम्प्रूव हुई, लेकिन ऑफ कोर्स हमें और इम्प्रूवमेंट चाहिए थी और ज़्यादा कॉन्क्रीट कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स चाहिए थे या ऐसी प्रोविजंस चाहिए थी जो उनके फेवर में वर्क कर सके। और इनको ध्यान में रखते हुए हमारे पास आई industrial dispute act 1947। तो वह एक छोटी सी आप कह सकते हैं ये ब्रीफ है या फिर ये बैकग्राउंड है industrial dispute act का, जो अगर आप अपने आंसर्स में मेंशन करेंगे while attempting this question so will fetch you good marks. अब हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना strike का कॉन्सेप्ट जो industrial dispute act की सेक्शन टू क्यू के अंदर दिया हुआ है। इसकी डेफिनेशन स्टार्ट होती है with the words cessation of work. अब आप पूछेंगे कि सेसेशन का मतलब क्या होता है। Cessation means to stop, it means to stop. So जो वर्क है वो जब स्टॉप हो जाता है, सेसेशन ऑफ वर्क हो जाती है, तो फिर हम कहते हैं कि जो एम्प्लॉयज़ हैं किसी इंडस्ट्री के वो strike पे चले गए हैं क्योंकि वो काम नहीं कर रहे हैं कुछ दिनों के लिए या कुछ हफ्तों के लिए, जितने भी टाइम के लिए।
ये जो वर्कर्स हैं इनको आप एक बॉडी ऑफ पर्सन से समझेंगे। सेक्शन टू क्यू में जो लैंग्वेज इस्तेमाल है वो कहता है body of persons who is employed in an industry. तो एक इंडस्ट्री है ऑफ कोर्स, और ये जो बॉडी ऑफ पर्सन्स हैं ये इस इंडस्ट्री के अंदर काम करते हैं, they are employed in this industry. अब देखो industrial dispute act में इंडस्ट्री को दो के अंदर डिवाइड करा है। The first is P U S, that is public utility services की इंडस्ट्री, और दूसरी है अदर इंडस्ट्रीज़। तो ये जो बॉडी ऑफ पर्सन्स हैं these are persons who are employed in an industry, और ये जो पर्सन्स हैं they are stopping their work, they are doing the cessation of work. और ये कैसे करते हैं इसका भी एक तरीका होता है। तो ये तरीका क्या है अब हम उसको देख लेते हैं। They either act in a combination. So the definition when continues it says body of persons employed in an industry acting in a combination or in a concerted refusal or a refusal under common understanding. ये जो तीनों ही वर्ड्स हैं अगर आप एक लेमैन के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि मोर और लेस सेम मीनिंग है, लेकिन लॉ में जब हम लीगली एक डेफिनेशन पढ़ते हैं तो सबका डिफरेंट मीनिंग होता है। Combination, concerted refusal, common understanding, तीनों ही पॉइंटर्स आपको अपने डेफिनेशन में मेंशन करने हैं। और किसी भी डेफिनेशन को पढ़ने का तरीका यही होता है that you break it down, तो बहुत ईजी हो जाता है। अब ये क्यों कर रहे हैं ऐसा, why are they acting in a combination, why are they acting in a concerted refusal? To decide whether they want to continue to work और टू एक्सेप्ट एम्प्लॉयमेंट। ये लोग ऑलरेडी काम तो कर रहे हैं because we are saying that they are employed in an industry, but इनको वहाँ पे काम करना कंटिन्यू करना है या नहीं, उसके लिए उनकी हाँ है या फिर उनकी ना है, ये जो क्वेश्चन है ये डिसाइड करते हैं। तो क्या डिसाइड करते हैं, कंटिन्यू करे या नहीं करे। तो ये क्वेश्चन के साथ में चॉइस मिल गई and this is what the meaning of strike is. Next concept है of the types of strike. एक कॉमन strike का जो टाइप है हंगर strike, वो हम सब ने सुना है, भूख हड़ताल। काफ़ी बारी हमारे पॉलिटिशियंस, ऑटो ड्राइवर्स भूख हड़ताल पे बैठ जाते हैं। So this we all know hunger strike क्या होती है। दूसरी टाइप ऑफ जो strike है which you should mention in your answer is general strike. General strike तब होती है जब जो लोग इस strike पे बैठ रहे हैं उनका एक कॉमन पर्पस होता है। They have a common purpose, they have a common goal. सब लोग मिलके एक गोल सेटअप करते हैं और उसके लिए जो strike करते हैं that is general strike. The next form of strike that we have to study is economic strike. Economics हम हमेशा मनी के साथ, वेल्थ के साथ रिलेट करके पढ़ते हैं। तो जब एक इंडस्ट्री के जो एम्प्लॉयज़ हैं वो strike कर रहे हैं अपने बोनस को लेके, वेजेस को लेकर, अलाउंसेस को लेके, सैलरी को लेके, anything which has a monetary value attach to it, then that is economic strike. Money जहाँ पे भी पिक्चर में आ जाएगा वो इकोनॉमिक strike हो जाएगी। तो तीन टाइप की स्ट्राइक्स हम पढ़ चुके हैं। उसके बाद आती है एक बहुत ही interesting type of strike which is sympathy strike. ये strike को हम एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। This is very interesting. मान लीजिए कि इंडस्ट्री के दो या तीन लोग हैं, they are sitting on a strike. इनका कुछ ऑब्जेक्टिव और उन्होंने डिसाइड करा तीनों ने मिलके चलो strike करते हैं कुछ दिनों की। अब ये दो और एम्प्लॉयज़ हैं, इन्होंने इन तीन लोगों की strike को देखा और इन्होंने देखा कि इनकी जो मांगे हैं वो हमसे मिलती जुलती हैं, we can join them in their strike. तो ये चले गए उनको ज्वाइन करने के लिए। तो जब कुछ एम्प्लॉयज़ ऑलरेडी एक strike को ज्वाइन कर लेते हैं, that is known as sympathy strike. फिर एक अलग कैटेगरी आती है strike की, which is pen down strike, sit down strike, tool down strike. ये तीनों टाइप ऑफ स्ट्राइक्स के अंदर क्या होता है कि प्लेस ऑफ एम्प्लॉयमेंट पे एम्प्लॉयज़ आएँगे, बट पेन डाउन strike के केस में they will not do any paper work, तो पेपर वर्क नहीं है तो we are saying it is pen down strike. Sit down strike में आके बैठ जाएँगे। टूल डाउन strike में वो अपने टूल्स वगैरह से काम नहीं करेंगे, मशीनरी वगैरह जो भी है they will not use it. तो ये तीन type of strikes are important. Next concept is whether right to strike is a fundamental right और नॉट. ये क्वेश्चन बहुत बारी एज अ शॉर्ट नोट आ जाता है in your internals that whether the right to strike in India is a fundamental right और नॉट. तो इसका एक आंसर बहुत ईजी सा है, बहुत शॉर्ट सा है, याद रखेंगे। Right to strike is not a fundamental right in India. Fundamental right हमें मालूम है, हमारी कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट थ्री में आर्टिकल ट्वेल्व से थर्टी फाइव के अंदर दिया हुआ है। इसके अंदर बहुत सारे फंडामेंटल राइट्स आते हैं, लेकिन right to strike fundamental right हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में नहीं है। It is not a fundamental right. क्यों नहीं है? इसका रीज़न बड़ा simple है। जैसे कि मैंने बोला, कुछ प्रोहिबिशंस हैं under the industrial dispute act, जो सेक्शन आपकी ट्वेंटी टू में, ट्वेंटी थ्री में, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव वगैरह में दे रखी हैं। तो ये प्रोहिबिशंस हम आगे इस वीडियो में ब्रीफ में डिस्कस करेंगे। इसकी वजह से the right to Strike is not a fundamental right because of these prohibitions. But you always have to remember that the strike or the right to strike is a legal right. Legal right तो है क्योंकि इसकी provisions इस act के अंदर दे रखी हैं, लेकिन ये fundamental right नहीं है, इस बात को आपने याद रखना है। So always remember this. Law entrances में भी as an MCQ this question is asked. If you are learning this as a part of your LLB और your law course, तो इस पर शॉर्ट नोट्स भी आ जाते हैं। Then remember that strike is not equal to protest. जगह जगह पे आप प्रोटेस्ट देखते हैं, कैंडल लाइट मार्चेस होती हैं या डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोटेस्ट होते हैं। Those are covered under article 19 of the constitution, fundamental right है ये। लेकिन जो strike है that is not a fundamental right. तो strike फंडामेंटल राइट नहीं है, लेकिन प्रोटेस्ट एक फंडामेंटल राइट है। strike इसलिए नहीं है क्योंकि उस पर प्रोहिबिशंस हैं industrial dispute act की, और प्रोटेस्ट इसलिए है क्योंकि हमारे पास freedom of speech and expression है, हमारे पास आर्टिकल 19 है। Remember strike is not equal to protest. एक फंडामेंटल राइट है, एक फंडामेंटल राइट नहीं है। उसके बाद है द कॉन्सेप्ट ऑफ lockout, जो कि टू एल सेक्शन में दिया हुआ है of the industrial dispute act. ये lockout का जो कॉन्सेप्ट है वो एम्प्लॉयर को तीन ऑल्टरनेटिव्स देता है। क्या देता है? एम्प्लॉयर को तीन alternatives. So the employer has three alternatives with him. Strike का जो पावरफुल वेपन है वो हमने एम्प्लॉयज़ के पास दे दिया कि तुम अपनी मांगे strike करके पूरी करवा सकते हो, बट एम्प्लॉयर के पास भी एक डोमिनेंट पोजीशन रहे, उसके पास भी एक कंट्रोल रहे, तो ऐसे के लिए हमने उसको lockout दिया है। अब याद रखिए कि लॉक हम हमेशा तब यूज़ करते हैं जब हम किसी जगह को टेम्पररी तरीके से बंद करते हैं। उसकी एक चाबी होती है जिसको हम बाद में लगा के वो ताला खोल सकते हैं। तो इससे आपको एक चीज़ याद रखनी है कि lockout, जब भी आप इस कॉन्सेप्ट को पढ़ते हैं, always remember that it is something which is temporary. अगर जो आपका lockout है वो परमानेंट तरीके से हो रहा है, जो ऑल्टरनेटिव्स हैं जिन्हें हम अभी डिस्कस करेंगे उसको जो एम्प्लॉयर है वो परमानेंट तरीके से एक्सरसाइज कर रहा है, then it is not a lockout. Lockout हमेशा टेम्प्रेरी होगा, परमानेंट lockout कभी नहीं होगा। परमानेंट है अगर तो फिर वो lockout ही नहीं है, इस बात को याद रखेंगे। अब हम डिस्कस कर रहे हैं वो तीन ऑल्टरनेटिव्स जो कि एम्प्लॉयर के पास में है as per section two L. Section two L को ही ब्रेक करके हमारे पास ये तीन ऑल्टरनेटिव्स आते हैं। The first is closing of place of employment. अगर एम्प्लॉयर चाहे तो कुछ दिनों के लिए, हफ्तों के लिए, महीनों के लिए अपनी प्लेस ऑफ एम्प्लॉयमेंट को बंद कर सकता है। Closing of place of employment, उस पर ताला लगा सकता है जिसे वो आके बाद में कभी खोल लेगा। तो ये भी टेम्प्रेरी ही बात है। इसमें एक एक्सेप्शन है ऑफ रॉ मटेरियल्स।
जब शॉर्टेज हो जाएगी ऑफ रॉ मटेरियल्स और उसकी वजह से अगर प्लेस ऑफ एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयर बंद कर रहा है, then it is not a lockout. जैसे आजकल कोरोना चल रहा है तो अगर शॉर्टेज ऑफ रॉ मटेरियल की वजह से आपके एम्प्लॉयर ने इंडस्ट्री बंद करी है, then it is not a lockout. तो ये एक्सेप्शन याद रखेंगे। This is also separately asked और you, this is something that you must remember. Second alternative is suspension of work. ये दूसरा ऑल्टरनेटिव है with the employer of course. वो चाहे तो अपने वर्क को, अपनी एक्टिविटी को जो उसके इंडस्ट्री में होता है उसको सस्पेंड कर सकता है। तो ये एक एम्प्लॉयर है, ये अपने एम्प्लॉयज़ को बोल रहा है कि तुम जाओ, मैं तुम्हारी एक्टिविटीज़ सस्पेंड कर रहा हूँ and you come after a month. What is he saying? That you go and you come after a month. तो ये मंथ से शो कर रहा है कि ये भी टेम्प्रेरी तरीके से ही हो रहा है, राइट? तो यहाँ पे ये इस तरीके से जो है सेकेंड ऑल्टरनेटिव एम्प्लॉयर एक्सरसाइज कर लेता है। रिमेंबर, सस्पेंशन भी हमेशा टेम्प्रेरी होती है। स्कूल से हम सस्पेंड होते हैं तो एक दिन दो दिन के लिए होते हैं, वो टेम्प्रेरी तरीका ही होता है। So always remember this. Then we have the third alternative which is the refusal to continue to employ. इस ऑल्टरनेटिव को एक्सरसाइज करके एम्प्लॉयर क्या कहता है कि मैं जो तुम्हारी एम्प्लॉयमेंट है ना, जो तुम्हें मैंने दे रखी है इतने महीनों से या इतने सालों से, you are working in my industry, मैं उसको कंटिन्यू करने के लिए रिफ्यूज़ कर रहा हूँ। और ये the employer can do with any number of persons, दो लोग, चार लोग, दस लोग, जितने भी लोग ही wants, any number of persons who are employed by him, उनकी एम्प्लॉयमेंट को कंटिन्यू करने के लिए एम्प्लॉयर रिफ्यूज़ कर सकता है एज द थर्ड ऑल्टरनेटिव जो उसके पास है। So any number of persons वाला पॉइंट आप यहाँ पे याद रखेंगे। अच्छा, अभी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस करा था कि right to strike fundamental right है इंडिया में या नहीं, और कहा था कि कुछ प्रोहिबिशंस हैं इस एक्ट की, industrial dispute act की, जिसकी वजह से वो एक फंडामेंटल राइट नहीं है लेकिन सिर्फ एक लीगल राइट है। तो वो प्रोहिबिशंस है सेक्शन 22, 23, 24, 25 की, जिसे हम बहुत ब्रीफ में डिस्कस कर रहे हैं। डिटेल में डिस्कस करूँगी तो आपको लगेगा कि मैं वीडियो सिर्फ आपको you know बड़ा करने के लिए पढ़ा रही हूँ या फिर Bare Act को सिंपली ट्रांसलेट कर रही हूँ। I don't want to do that. ये बहुत सिंपल सेक्शन है, Bare Act की प्लेन रीडिंग से आपको समझ में आ जाएंगी। ना आए then I am always available. If you have any questions comments में पूछ लीजिएगा। 22 के अंदर है prohibitions of strike and lockout. इसके अंदर कुछ प्रोहिबिशंस हैं, जैसे कि एम्प्लॉयज़ को strike करने से पहले अपने एम्प्लॉयर को छः हफ्ते का नोटिस देना है, और ऐसे करके कुछ और प्रोहिबिशंस हैं विच यू कैन रीड। 23 के अंदर है general prohibitions of strike and lockout. इसके अंदर भी अलग-अलग प्रोहिबिशंस दे रखी हैं, जैसे कि अगर आपकी जो प्रोसीडिंग है, कंसिलेशन प्रोसीडिंग्स, वो पेंडिंग चल रही है, तो उसके दौरान यू can not strike और you can not go on a lockout. उस प्रोसीडिंग्स के कंक्लूजन के सात दिन बाद तक भी you can not. Conciliation proceedings के साथ साथ में इसी तरीके से आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स का भी वही हाल है, या फिर कोई प्रोसीडिंग्स अगर नेशनल ट्रिब्यूनल के अगेंस्ट, अगेंस्ट नहीं, नेशनल ट्रिब्यूनल के सामने चल रही है तब भी। Then 24 has illegal strike और lockout. ये सेक्शन सिंपली ये कहती है कि अगर आपने सेक्शन 22 और सेक्शन 23 को नहीं माना, if you have violated section 22 और section 23, then you are going on an illegal strike और अ lockout. ये सेक्शन 24 बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे तो ज़रूर आप अपनी Bare Act से डिटेल में पढ़िए। अच्छा, अब क्या है, illegal strike हो गई है तो उसके कुछ कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, उसके कुछ आफ्टरमैथ्स होंगे, राइट? उन आफ्टरमैथ्स को अभी हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले है सेक्शन 26, 27, 28, जिसमें पेनल्टीज दे रखी हैं। अगर आपने 22, 23, 24, 25 को वायलेट करा है तो कुछ पेनल्टी भी तो लगेगी। आपको हो सकता है कुछ महीनों की इम्प्रिजनमेंट हो जाए, या फिर एक फ़ाइन का अमाउंट है जो Bare Act में मेंशन्स है, which again I am not discussing with you, क्योंकि ये जो अमाउंट है, ये जो डिजिट्स हैं, ये तो आपको याद ही करनी है, you have to learn them up. कुछ समझाने वाला नहीं है कि कितने महीनों की इम्प्रिजनमेंट और कितना फ़ाइन। तो ये तीन सेक्शंस भी Bare Act से देख लीजिएगा, I am not discussing. Otherwise again many people think कि वीडियो को ऐसे ही फालतू में लंबा चलाया जा रहा है, which is not my aim. I want you to understand the concept which is important for you to understand. फिर आ रहे हैं हम consequences of illegal strike and lockout पे। Illegal strike and lockout 24 में है, उसके कॉन्सिक्वेंसेज अब हम डिस्कस कर रहे हैं। मेजरली इसके दो कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं, टेक्स्ट बुक्स पे आपको मिल जाएँगे। पहला जो कॉन्सिक्वेंसेज होता है that is on the wages. Wages, minimum wages act अगर आपने पढ़ी है तो उसके अंदर वेजेस डिफाइंड है। तो पहला वेजेस और दूसरा कॉन्सिक्वेंस आता है on the dismissal of workers. अब वेजेस पे किस तरीके से कॉन्सिक्वेंस आता है, मान लीजिए दो तीन लोग हैं, they went on a strike for a week, वापस आते हैं अपने एम्प्लॉयर को बोलते हैं हमें इस हफ्ते की वेजेस दीजिए, हमारी दिहाड़ी दीजिए। एम्प्लॉयर बोलेगा नहीं, तुम तो illegal strike पे गए थे, I am not liable to pay you the wages for that time period, तुम नहीं क्लेम कर सकते हो। तो अगर आपको अपनी वेजेस क्लेम करनी है अपने एम्प्लॉयर से तो यू हैव टू प्रूव कि जो आपने strike करी वो लीगल भी थी और वो जस्ट भी थी। इस कॉन्सेप्ट से related consequences of illegal strike, wages वाले पॉइंट से रिलेटेड जो केसेस हैं, लैंडमार्क केसेस जैसे कि, अ, बैंक ऑफ इंडिया वर्सेस केलावाल या सिंडिकेट बैंक का केस है, वो आप ऑनलाइन पढ़ लीजिए। तो अगर illegal strike है then you can not claim your wages.
The second consequence is dismissal of worker. अगर एम्प्लॉयर को लगता है उसके एम्प्लॉयज़ कुछ ज़्यादा ही मनमानी कर रहे हैं, कुछ ज़्यादा ही इलीगल तरीके से उन्होंने अपनी strike कर ली है या लंबी देर तक कर ली है, तो he can dismiss the workers also, काम से उन्हें डिसमिस करा जा सकता है। With this I am ending my video, लेकिन उससे पहले एक मिनट का जो है हम कंप्लीट रैप अप ले लेते हैं इस वीडियो में हमने क्या-क्या पढ़ा है। तो सबसे पहले हमने पढ़ा strike की डेफिनेशन टू क्यू में सेसेशन ऑफ वर्क वाली। उसके बाद हमने टाइप्स ऑफ स्ट्राइक्स डिस्कस करे थे, hunger strike, general, then your economic strike, sympathy strike, pen down, tool down, etcetera. Then we discussed whether the right to strike in India is a fundamental right or not. जिसका answer was no, it is just a legal right, it is not a fundamental right, not an absolute right. Then we went on to discuss what is a lockout, the three alternatives which the employer has, section 2L में जो दे रखे हैं, इन alternatives को हमने डिस्कस करा। इसके बाद में हमने इसका एक कॉन्सेप्ट जो कि याद रखना है कि it is always temporary in nature, अगर परमानेंटली कर रहे हैं then it is not a lockout, temporary word याद रखना है। ऑल्टरनेटिव्स में place of employment, closing of place of employment की एक एक्सेप्शन पड़ी which was related to the shortage of raw materials, इसको भी याद रखेंगे हमेशा। उसके बाद में हमने बहुत ब्रीफ में जो है कुछ सेक्शंस डिस्कस करी हैं, सेक्शन 22 से लेके 28 तक। इसके अंदर आई टोल्ड यू सेक्शन 24 सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है illegal strike की, जिससे रिलेटेड हमने फिर कॉन्सिक्वेंसेस डिस्कस करे, consequences of illegal strike and lockout. Majorly दो कॉन्सिक्वेंसेस हैं, वेजेस और डिसमिसल ऑफ वर्कर्स से related. So I hope that the concept, the entire concept of strike and lockout is clear to you. ये एक लेबर लॉ की सेपरेट यूनिट ही बन जाती है बहुत सारे कॉलेजेस के सिलेबस में। And if you are preparing for CLAT और एनी एंट्रेंस एग्जाम, तो लेबर लॉज में से one of the most important topics है ये। Thank you so much for watching this video. You can subscribe to the channel for more such videos and I will see you soon with another concept. कोई भी सजेशन हो आपकी किस तरीके से मैं वीडियो इम्प्रूव कर सकती हूँ, प्रेजेंटेशन।